इस चैनल पर आज मैं आप लोगों के सामने एक्स्प्लेन करूँगा H.W.Longfellow के द्वारा लिखी गई एक बहुत ही महत्तपुर्ण Poetry, The Village Blacksmith यही है H.W.Longfellow, इस पॉर्म के कंपोजर Actually, मैं आपको बताना चाहूंगा कि I am a huge fan of this great poet H.W.Longfellow H.W.Longfellow जिनका पूरा नाम था Henry Wordsworth Longfellow He was an American poet वे केबल पोएट ही नहीं थे बलकि एक उपदेर्शक भी थे He was a preacher also इसलिए इनकी जितनी भी कविता हैं आपको मिलेंगे उसमें कुछ न कुछ एक सीख है यह भी कविता जो कि एक बैलेट है बैलेट मतलब वह ऐसी कविता जिसमें की कविता के माध्यम से एक स्टोरी पोएट हमें सुनाता है So here is the story of a fabulous blacksmith और इस पोएट्री में इन्होने प्रेज किया है He has praise to those who do hard work but never get recognition Without getting recognition He is keeping to do hard work So इसी तरह कि यह पोएट्री है बहुत इस्ची पोँम है मैं इसकी व्याक्षाप लगां के लिए करूंगा line by line, word by word और मैं ब्याक्षाप शुरू करूं इसके पहले अन्नी दिनों के तरह आज मैं फिर आप से रिक्वेस्ट करूंगा जिन लोगोने मैंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है खासकर उनके लिए Just go ahead and subscribe my channel At the same time Please don't forget to hit on this bell icon और जिन्होंने अल्यदे सब्सक्राइब कर लिया है I request very humbly and meekly If you like my videos Just share it And comment as many as comment you can Right यह form balance है जैसे मैंने आपको बताया Total list में कितने stanza है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 इस stanza है और every stanza contains 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 lines 8 x 6 Total 48 Lines की यह 0.3 है इसका मीटर एम्बिक है एम्बिक मीटर में क्या होता है कि एक stress और एक unstressed sound कोता है तो चलिए आज इसका मीटा की व्याक्षा में आप लोगों के लिए करूं Under a spreading cast in a tree The village smithy stands The smith a mighty man Is he With large and sunway hands And the muscles of his brawny arms Are strong as iron bats So this is the very first stanza of this poem Poetry के शुरुआत में ही poet हमें इंट्रोड्यूस करा रहे हैं इससे Black smith Black smith में क्या होता है जो लोहे का काम करता है Hindi में कहें तो लोहार कहलाता है He is fair तो आज इसी से हमारी परिचे करा रहे है Poetry इस first stanza में और कहते हैं कि Cast unit मतलब काजू के पेड़ के नीचे गाउ में Smithy मतलब workshop एक workshop खड़ा है किसका Smith का हुआ कैसा है वो mighty man है ताज़त बाला आदमी है Large and Sunway hands उसके हाथे किसी है बड़ी है और मजबूत है And muscles of his brawny arms Are strong as iron lens उसके हाथ के जो muscles है कैसे है Iron के तरे strong है यहाँ पर देखिए As iron से इसका इनोंने compare किया है तो जब compare as या like लगा कर किया जाता है तो उसे हम क्या बोलते है Simly तो यहाँ पर Simly device का यूज़ किया है Poet ने Right पाला स्टेंजा समझ में आ गया चलिए मैं आप Next स्टेंजा दूसरे स्टेंजा की हो जा रहा हूँ यह है आपका दूसरा स्टेंजा और इसमें Poet Introduce करा रहे हैं उसके face के बारे में उसके appearance के बारे में कैसा है His hair is crispy Crisp And black And long उसके hair कैसे है काले हैं उल्जे हैं और लंबे हैं क्यों? क्योंकि वह दिन भर सूरज के नीचे काम करता है गर्मी में काम करता है साहती साहती उसका furnace अगर आपने देखा होगा तो blacksmith के यहां एक furnace होता है उस furnace में वह iron को गर्म करता है Then after with the help of hammering Try to get desirable shape of iron तो उसमें थोड़े लमार मार कर होगा उसको एक step देता है तो गर्मी के में रहते रहते उसके वह कैसा हो गया है बाल उसके crisp हैं लंबे हैं और काले हैं His face is like tan tan मतलब brownie black pardless के साथ क्राम करते करते उसके चेहरे भी जुलस गये हैं यह बता रहा है मैं यहां पर होने poet His brow is wet with honest strength बहुत सुन्दफ़ रहे हैं उसके जो eyebrow है उसके ओपर क्या है honest strength पसीने जो है इमांदारी के पसीनों से भींगा हुआ उसका eyebrow है He urls whatever he can He urls as per his capacity जिस जिसके उसकी capacity है उतना वो url करता है and looks the whole world in the fist for he owes not any means क्योंकि वो किसी का कुछ उधार ही नहीं लेता है वो मतलब कर्द लेना He is free from any kind of obligation so that now he looks the entire world in the face of पूरे संसार को एक ही दृष्टी से देखता है उसे किसी का नसे ना तो ज्यादा लगाओ है ना तो किसे से उसकी कोई अपेक्छा है हुआ इमांदार है और पूरे संसार को एक दृष्टी से देखता है right so we have completed the two stangas let's proceed into the third यह रहा का third stangas from this point to that point आगे बता रहा है week in week, week in, week out from morning till night morning हापर morning का short form you can hear his bellows blow क्या कह रहा है सुबह, week in, week out सबता आते हैं, जाते हैं सुबह से लेकर night अधिकतर लोग शाम तक काम करते हैं but this person is working till night आप क्या सुन सकते हैं you can hear his bellows bellow मतलब hammer blow मतलब प्रहार hammer से जोगे hammering करता है उसके sound को आप सुन सकते हैं you can hear him swing his every slave swing मतलब प्रहार भी यह लाना slave मतलब भी होता है hammer उसके hammered slaves को आप क्या कर सकते हैं सुन सकते हैं with major beat and slow like sexton sexton क्या होता है भाई sexton एक church का imply होता है जो घंटी बजाने का काम करता है चर्च में तो लाइक सेक्स्टन सेक्स्टन ringing the village bell when even sun is low जब सूरज लो हो जाता है हमें समय की पहचान नहीं होती तो समय की पहचान बताने के लिए जो चर्च में घंटे बजते हैं उसी तरह का यह घंटा बजा रहा है कान ब्लक स्मीथ कान अपने हमर से when he hammers on the red hot iron to get the desirable safe so this incident the incident of hammering up this blacksmith here compare with the sex story तो यह पर भी लाइक का युष हुआ है तो यह भी आप देक्रहें की सिमली का युष हुआ है अपर पोई पोई हुआ है next stanza and children coming from school look in the open door they love to see the flaming forge and hear the bell of road and catch the burning spark that fly like chai from thrushing floor बच्चे जब स्कूल से आते हैं तो due to the full excitement wants to look into the door to see the world of this blacksmith बच्चे आते हैं तो क्या देखते हैं पुले टोर से इसके काम को देखते हैं they love to see the flaming forge निकलने वाली जो आग है फॉर्ड मतलब फॉर्ड मतलब क्या होता है उसके वर्क्शॉप से जो निकलने वाली आग है उसके फॉर्डनेस से उसको देखने में बच्चे को बड़ा आनन्द मिलता है और उससे कैसा लगता है फिर देखे लाइक का प्रियोग से मिली है शैफ फ्रॉम थ्रॉसिंग फ्लोर जैसे कि आप यहूं से जब दाने निकलते हैं तो उसकी भूसी अलग हो जाती है similar type of experience similar type of feeling children get here when they see the fire in this workshop right next stanza he goes on sunday to church and sit among his boy he hears the person's pray and preach he hears daughter's boy singing in the village court and it makes us hurt with drugs यहां तक इस stanza में के माध्धन से पोएट ने हमें दिखाया he is very laborious person now he introduces in this stanza saying that he was not only a religious workable religious person sorry he was not only a worker but he was a religious person as well he was a religious person like other people he goes to church on every sunday वहां वह बैठता है और hear करता है क्या preach को preach मतलब उपदेश को सुनता है whatever the father in the church preaches for doing good things he listens he listens everything he hears the daughter's voice उसकी जो बैटी है उसकी आवाज को वह सुनता है जो भीलेज के church में क्या करती है पोरस में गाती है पोरस मतलब क्या होता है एक group में जब लोग गाते है तो उसकी बैटी भी गाती है और वह इंजॉय करता है अपने बैटी के भायस को इस लाइन से इंडिकेट कर रहा है पोएट की जो ब्लैक स्मीथ है उसकी वाइफ नहीं है तो जब उसकी बच्ची गाती है तो उसकी बच्ची की आवाज की तुलना वह करता है अपने बैटी की आवाज की तुलना उसकी मां से मिन्स अपने वाइफ से क्यों कहा है? पैराडेज में है, स्वर्ग में है इस लाइन इंडिकेट्स दैट प्रेजेंट ली इस वाइफ इस नोबल इस नोबलाब अपने पुरानी यादों में खो रहा है उसे याद पढ़ रही है अपनी वाइफ की जो सोही हुए कहा? ग्रेब में है वाइफ बतलाब बोटता है वह सारी रिशे तो मजबूत है वह बहुत हेल्दी बताया गया है बहुत माइटी है, वह स्ट्रॉंग बढ़ी है लेकिन उसके हार्ट में सेंस भी है है ना? वह एमोशनल परसन भी है अपनी वाइफ को याद करते करते उसके आँखों में आशू बहातने लगते है जो अपने रॉफ हैंड से जो कि वह काम करते रहता है अमेसा उसके हैंड स्मूथ नहीं है रॉफ हैंड से अपनी टियर को वह क्या करता है? वाइफ करता है वाइफ मींस पोचना राइट सम्मझ में आ रही है बाद? चलिये ट्वाइलिं रिस जएसंच आरओं उन्वर्स गर्म देखों माली को यह मॉर्नी तंस ब्गींद इच इज एसविशन से इस स्टोस इस उन्तार सकिन इस पोर स्टेंजा के माध्यम से जन्रलाइज किया है जो एक ब्लैक स्मित का जो करेक्टर है यह लगवाद हरेग सिंपल हरेग जन्रल पीपल का यही लाइफ स्टाइल है किया है त्वाइलिं महनत करना आफ्टर दाइज रिज्वाइस इंग मतलब कुछ मोज मस्दी करना और फिर दुख हो जाना आफ्टर पार्शल विथ इच जन्रल पीपल्स हर एक आम बैक्ती की जिंदगी किया समस्तिया है फिर अनवार्स अनवार्स तो लाइफ ही कोज और यह पूरी जिंदगी में होते रहते हैं इच मॉर्निंग सीज सम्टावस बिगैन हर एक सुबह होते ही उसका एक नया काम श जिंदगी तो यही है कोई काम हमारा पूरा होता है और कोई काम अधूरा भी छुट जाता है तो लिख रहा है सम्टाइम्स एटेम्स सम्टाइम्स सम्टिंग डन की और नाइट्स रिस्पॉंस और क्योंकि वह काम करने वाला मैनती है यह इस रहत में उसकी नींद भी उसे अच्च्चा डन से आति है। बैचेन भरी निंद वा नही सोता है। Because he performs his all work with full of honesty, full of its labor, so at night he responds. Right? Resposed means state of rest. निंद आतियो से चेपल से Thanks, thanks to thee, my worthy friend, for the lesson thou hast taught. Thus, at the flaming forge of life, our fortune must be wrought. Thus, on its sounding and well-shaped, each burning date enter it. Last line में, जैसे मैंने कहा था, you as a preacher, वो thankful है, किसका? Blacksmith का. क्यों? क्योंकि वो कह रहा है कि Blacksmith ने अपने daily routine के माध्यम से हमें क्या किया है? एक lesson दिया है. क्या बुल रहा है? Thanks, thanks to the Venus of you, my worthy friend, मेरे अच्छे मेत्र, मेरे महत्पुर्ण मेत्र, important friend, I thank you for the lesson you have taught. इसके लिए बाई, क्योंकि तुमने एक life का lesson मुझे जो पढ़ाया है, इसके लिए मैं तुमको thank देखता हूँ. Thus all the flaming forts of life, our fortune must be rot. ROT मतलब ship, एक आकार लेना. जैसे कि लोहे जैसे कठिंची जांपू, we know, iron is a very hard material. But, blacksmith क्या करता है? आग से तपा कर, hammering कर, उससे फिए अपने desirable shape में ले आता है, जैसी उसकी एक्छा होती है, उस shape में वह धाल लेता है. वही काता है, कि जिन्दगी रूपी चूले में our furthest, जिन्दगी रूपी जो चूला है, हमारा जो furthest में चूला, उसमें हम ROT कर सकते हैं, किस को? अपने life को. है ना? ठीक है? Each burning deed and thought, अपने अंदर burning deed और thought को हम shape कर सकते हैं, एक नया आकार दे सकते हैं, with the help of our hard work. तो life is full of fire, it is like a furnace, but he feels very thankful in the last line, the last stanza in fact, saying that, क्या कह रहा है हुआ? जैसे कि तुम कथिन महनत करके, solid iron को भी एक शेप दे देते हो, उस तरीके से, जिन्दगी के furnace में, अपने आप को, अपने thought को, और अपने दीड को, कुछ लाकर हम सेव दे सकते हैं, राइट? तो दिस वाल अबाट दे पोईट्री, आइधेंग, आपको यह पोईट्री समझ में आ गई होगी?